Bihar विधानसभा में स्पीकर पद के लिए इक्यावन साल बाद हुए चुनाव में एनडीए के विजय सिन्हा ने इस पद पर कब्जा जमाया। BJP के विधायक विजय सिन्हा को 126 तो महागठबंधन के उम्मीदवार और आरजेडी विधायक अवध बिहारी चौधरी को 114 वोट मिले। इस तरह बिहार विधानसभा के अध्यक्ष की कुर्सी संभालने वाले विजय सिन्हा BJP के पहले विधायक बने। बता दें कि इससे पहले BJP को स्पीकर का पद नहीं मिला था। हालाँकि स्पीकर के चुनाव की प्रक्रिया के दौरान जो सीन बिहार विधानसभा में देखने को मिला, वो अपने आप में अनोखा था। चुनाव के चंद महीने पहले तक महागठबंधन का हिस्सा रहे जीतन राम मांझी, जहां प्रोटेम स्पीकर बने थे, तो वहीं विकासशील इंसान पार्टी के अध्यक्ष मुकेश सहनी स्पीकर चुनाव के बाद बोलते हुए पूरी महफिल अपने नाम कर ले गए। दरअसल स्पीकर चुने जाने के बाद तेजस्वी यादव के संबोधन के बाद मुकेश सहनी ने ऐसी बात कही जो आज भी सियासी चर्चा का विषय बना हुआ है। बता दें कि तेजस्वी ने अपने संबोधन में विजय सिन्हा को बधाई देते हुए कहा कि हम वैशाली से जीत कर आए हैं, जो दुनिया में लोकतंत्र की जननी है। मेरा सभी से अनुरोध है कि संविधान की रक्षा करें। सच को जितना भी छुपाएं वो समय समय पर निकल आता है। झूठ और असत्य का साथ नहीं दे सकते हैं। इसी के बाद जब मुकेश सहनी बोलने के लिए खड़े हुए तो उन्होंने सीधे तौर पर आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद के BJP विधायक के साथ फोन पर हुई बातचीत का मामला उठा दिया। उन्होंने कहा कि जो लोकतंत्र का सम्मान करेगा वो जेल से किसी को फोन नहीं करेगा। मुकेश सहनी ने अपने संक्षिप्त संबोधन में तेजस्वी यादव पर कटाक्ष करते हुए कहा कि लोकतंत्र और संविधान की बात करने वालों को पहले अपने घर में देखना चाहिए कि वहां क्या हो रहा है। जाहिर है, दो साल पहले विकासशील इंसान पार्टी बनाकर बिहार की सियासत के मेन स्ट्रीम में पहुंच चुके मुकेश सहनी की इस साहस की तारीफ हर कोई कर रहा है। खासतौर पर लालू प्रसाद यादव को निशाना बनाए जाने को लेकर उनके साहस की हर कोई तारीफ कर रहा है। यही नहीं, सबसे बड़ी पार्टी के नेता तेजस्वी यादव को इतनी खरी खरी सुनाने का अंदाज भी सबको बेहद भाया है और मौजूदा सदस्यों ने जोरदार तरीके से मेज थपथपाकर उनके इस वक्तव्य की तारीफ की। गौरतलब है कि एक दिन पहले सुशील मोदी ने ट्वीट कर लालू यादव पर जेल से फोन उठाने का आरोप लगाया था। उन्होंने कहा था कि मैंने लालू को फोन किया तो उन्होंने कॉल रिसीव किया और उसमें लालू प्रसाद यादव की आवाज थी, जिसके बाद ये गंदा खेल नहीं खेलने की सलाह दी थी। इसको लेकर विकासशील इंसान पार्टी के नेता और पशु एवं मत्स्य संसाधन मंत्री मुकेश सहनी ने आरजेडी सुप्रीमो पर हमला किया। बता दें कि बुधवार को विधानसभा अध्यक्ष पद की चुनाव प्रक्रिया के तहत पहले वॉइस वोटिंग कराई गई, लेकिन विपक्ष गुप्त मतदान पर अड़ा रहा। प्रोटेम स्पीकर मांझी ने साफ कर दिया कि संविधान में गुप्त मतदान के प्रावधान नहीं। अलबत्ता मांझी ने मत विभाजन से चुनाव कराने की मंजूरी दी। इसके बाद विजय सिन्हा के अध्यक्ष बनने पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद, रेणु देवी, विपक्ष के नेता तेजस्वी यादव, संसदीय कार्य मंत्री विजय चौधरी, कांग्रेस विधानमंडल दल के नेता अजीत शर्मा, हम प्रमुख जीतन राम मांझी, मंत्री मुकेश सहनी ने उन्हें बधाई दी। Bureau report, SPN9 news.